कैसा रहेगा वृश्चिक राशि वालों के लिए सितंबर का महीना? स्कॉर्पियन साइन की बात करें तो ये जो पूरा महीना चल रहा है, इस महीने में आपको कहाँ लाभ होगा, कहाँ आपको ध्यान रखना है, डेट वाइज में चर्चा करूंगी। तो शुरू करते हैं राशिफल। ये राशिफल 6 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक का है। अगर आपको ये पसंद आए तो कमेंट में जय श्री राम अवश्य ही लिखिए। वृश्चिक राशि वालों के लिए एक लाइन के अंदर अगर सितंबर महीने का राशिफल बोला जाए तो वो ये है कि आपका स्थान परिवर्तन का योग बन रहा है, धन प्राप्ति का भी योग बन रहा है, प्रेतक संपत्ति प्राप्ति का भी योग बन रहा है। अब विस्तार से चर्चा करते हैं। वृश्चिक राशि वालों के 10वें घर के अंदर चल रहे हैं सूर्यदेव। सूर्यदेव चल रहे हैं और थोड़ा कुछ समय के बाद यहाँ बुधदेव भी आ जाएंगे। ये शनि की दृष्टि से दृष्ट है, तो कार्य क्षेत्र में आपकी पदोन्नति हो सकती है, कार्य क्षेत्र में स्थान परिवर्तन भी हो सकता है। साथ ही साथ जो लोगों को जॉब नहीं है उन लोगों के जॉब की भी प्राप्ति उनको हो सकती है। यानी कि कार्य क्षेत्र में आपके लिए अच्छा रहेगा, जॉब लग सकती है, विदेश से संबंधित भी कार्य होंगे और जबरदस्त रूप से ये आपके कार्य क्षेत्र के अंदर उन्नति कराएगा। और आपको कार्य क्षेत्र में आपको काफी मेहनत करेंगे और उस मेहनत का आपको परिणाम भी अच्छा मिलेगा। हालांकि एक चीज है कि कार्य क्षेत्र के अंदर थोड़ी सी उठापटक रहेगी, आप कर्मशील बने रहेंगे, ईमानदार बने रहेंगे तो बहुत बड़े परिणाम आपको कार्य क्षेत्र में देखने को मिलेगा। यहाँ पे शत्रु आपके जागृत रहेंगे, उन शत्रुओं के ऊपर आप हावी होने वाले हैं। विष्णु सहस्त्र नाम का जाप आप करते रहिए। धन प्राप्ति का योग प्रबल रूप से कार्य और व्यापार के अंदर कारोबार में बना हुआ है। उसको ग्रैब करने के लिए अपनी प्लानिंग बनाएं और अपने समय को व्यर्थ आलस्य में न गंवाएं। प्रेतक संपत्ति के भी योग बने हुए हैं। प्रेतक संपत्ति से धन का लाभ हो ऐसा भी योग बना हुआ है। ये जो ग्रह गोचरीय स्थिति है ये आपको आर्थिक मजबूती देगी, धन भी लाएंगे, साथ ही साथ वाद विवाद में भी आपकी विजय होगी। पैटर्नल संपत्ति से संबंधित कोई विवाद चल रहा है तो वो विवाद इस गोचर काल में हल हो सकता है। आप उस और प्रयास करें अगर विवाद है तो। इस समय जमीन जायदाद बढ़ने का, वाहन के संबंध में कोई ना कोई आपको सुखों की प्राप्ति हो, ऐसा भी ग्रह गोचर इशारा कर रहे हैं। मंगल की दृष्टि दूसरे घर के अंदर है और मंगल चल रहे हैं आपके 8वें घर के अंदर। इस कारण से आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, पैरों का ध्यान रखना है, हाथ पैरों में कहीं खरोच नहीं आए, चोट नहीं आए, इस चीज का ध्यान रखना है, क्योंकि मंगल आपके लग्नेश हैं और 8वें घर में चल रहे हैं। इस कारण से आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। इनकी सीधी दृष्टि है एक तो पड़ रही है आपके आय भाव के ऊपर, तो आय में आपकी वृद्धि हो सकती है, आय में स्थिरता आ सकती है, काम धंधे में कारोबार में लाभ की स्थितियां बन रही है। बड़े भाइयों से मिलना जुलना हो सकता है, वहां पे थोड़ा सा हॉट आर्ग्यूमेंट हो जाए ऐसी संभावना है, परंतु उन्हीं से आपको लाभ होएगा और उनसे आप लाभ आराम से प्राप्त कर लेंगे, क्योंकि आपकी वाणी में इस समय डिप्लोमेसी भी रहेगी और तेज भी रहेगा और साथ ही साथ आपकी वाणी में ऑटोमेटिकली मधुरता भी आ जाएगी, बुद्धिमत्ता भी आ जाएगी। तो ये आपकी वाणी के माध्यम से कार्य संपन्न करेंगे। इनकी जो मंगल की सीधी दृष्टि आपके दूसरे घर पे पड़ रही है जो कि धन और कुटुंब का है, तो कुटुंब परिवार में बातचीत करते समय मधुरता का प्रयोग करें।
गुरुदेव आपके दूसरे घर के मालिक हैं, साथ ही साथ ये आपके पांचवें घर के भी मालिक हैं और ये आपके बैठे हुए हैं आपके जीवन साथी के घर के अंदर, यानी कि सातवें घर में। तो जीवन साथी से सपोर्ट मिलेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान बहुत जरूरी है रखना, क्योंकि उनका स्वास्थ्य थोड़ा सा खराब हो सकता है। गुरुदेव आपके फिफ्थ के भी लॉर्ड बनते हैं, फिफ्थ यानी कि आपके संतान के भी लॉर्ड बनते हैं ये। तो संतान की जिनको चाह है उनको इस समय संतान की प्राप्ति हो सकती है। इस समय सभी वृश्चिक राशि वालों का संतान का सुख बढ़ता हुआ दिख रहा है। ये आपके लव एंड रिलेशनशिप के भी मालिक हैं गुरुदेव। तो जो लोग इस समय विवाह के बंधन में बनते हैं या जीवन साथी की तलाश कर रहे हैं, उनको इस समय अच्छा जीवन साथी प्राप्त हो, ऐसी भी संभावना है। तो संतान और जीवन साथी के हिसाब से ये गोचर अच्छा है। धन का भी लाभ हो रहा है और संतान से भी लाभ हो रहा है। परंतु एक चीज है कि राहु भी संतान भाव में बैठे हुए हैं, इस कारण से जिनकी संतानें बड़ी है उनके संतानें थोड़ी सी, उनका व्यवहार सही नहीं हो, उनमें बागीपन आ जाए या उनकी पढ़ाई में बाधा आए, इस तरह का योग भी बना हुआ है। यानी कि संतान को प्रॉब्लम हो सकती है और आपको संतान से सुखों की प्राप्ति है। तो आप जो भी बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, बाहर रह के पढ़ाई कर रहे हैं, हायर एजुकेशन कर रहे हैं, उनको संतान में थोड़ी सी पढ़ाई के अंदर बाधा आएगी 19 सितंबर तक। 19 सितंबर तक स्थितियों को संभाल के चलना है, उसके बाद स्थितियां काफी पक्ष में आ जाएगी। केतु की दशा अगर चल रही है आपके, तो केतु की दशा के अंदर आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि राशि में तो इस समय आपको नजर भी लग सकती है, आपको अपनी नजर उतारते रहना चाहिए। साथ ही साथ अपनी प्लानिंग किसी को शेयर नहीं करनी है। केतु की दशा अंतर्दशा है तो आप बहुत अधिक सावधान रहें। आपके काम धंधों, कारोबार, व्यापार या विदेश से संबंधित कार्यों पे आपकी नजर लग सकती है और साथ ही साथ आप अपनी कोई प्लानिंग शेयर करेंगे जिससे कारोबार में दूसरा लोग लाभ उठा लेंगे, इसका भी आपको ध्यान रखना है। बाकी अगर देखा जाए तो ये जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी सी उठापटक देख रहा है और कार्य क्षेत्र के अंदर भी थोड़ा सा उठापटक देखना है। कार्य क्षेत्र में, नौकरी में, बिजनेस, व्यापार में या वर्क प्लेस पे आप काफी ईमानदार बने रहे, कार्य कर्मठ रहे, यानी कि अपने कार्यों को अपडेट करके रखा तो ये बहुत बढ़िया है। वरना आपके कोई छोटी सी गलती इस समय उजागर हो सकती है कर्म क्षेत्र के अंदर और यह आपके बॉस को आपकी गलती मालूम पड़ जाए। तो आप अपने कार्यों को अपडेट रहें और कोई अपने कार्य व्यापार में किसी भी प्रकार की धांधली न करें, क्योंकि इस समय शत्रु भी जागृत हो रहे हैं और शत्रु आपको नुकसान पहुंचाने की, आपके खिलाफ कुछ न कुछ करने की प्रयास भी करते हुए नजर आएंगे। आपको सूर्य आराधना करते रहना चाहिए, क्योंकि कर्म क्षेत्र का जो आपका लॉर्ड है वो सूर्यदेव है, जो बेरोजगारों को इस समय रोज जो जॉब भी दिला सकता है। 15 सितंबर तक ये योग बना हुआ है कि आपको नौकरी मिल जाए, तो वहाँ नौकरी के अंदर आपको वहाँ आर्ग्यूमेंट नहीं करना। वर्क प्लेस पर नौकरी मिल सकती है, प्रमोशन की फाइल भी आपके आगे बढ़ सकती है। यानी कि बहुत सारे लोगों को ये चाह होती है कि हमारा प्रमोशन कब होएगा, तो प्रमोशन इस माह होने की संभावना पूरी पूरी बनी हुई है। कुछ लोगों को धन की प्राप्ति शेयर सट्टे से भी हो सकती है और कुछ लोगों को धन की प्राप्ति कमीशन बेस पे भी इस माह होती हुई दिख रही है। अब बात करें शुक्र की। शुक्रदेव आपके 7th घर के लॉर्ड हैं और आपके 12वें घर के लॉर्ड हैं और शुक्र अभी केतु के साथ चल रहा है। इस कारण से थोड़ा सा आपको अपने वैवाहिक जीवन में ध्यान देना पड़ेगा, संबंधों में मधुरता रखनी पड़ेगी, एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि शुक्र केतु की अगर आपकी दशा चल रही है तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है और दशा नहीं है तो भी फिर आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तो होएगी ही होएगी। इस समय जो लोग अविवाहित हैं उनको विपरीत से असहयोग प्राप्त हो या अपोजिट सेक्स से कुछ न कुछ घात या विश्वासघात हो जाए या कोई प्रॉब्लम हो जाए, ये भी संभावना बनी हुई है। तो आपको बहुत ही अपने व्यवहार को गरिमापूर्ण रखना है। साथ ही साथ अपने जो भी अपने संबंध हैं वर्क प्लेस पे, अपने घर में, उनको वैवाहिक जीवन को, लव एंड रिलेशनशिप को संभाल करके चलना है। वहाँ थोड़ी सी हलचल होती हुई दिख रही है। बुध आपके भाग्य भाव में चल रहे हैं, परंतु बुध आपके मार्केश हैं। इस कारण से आपको झटके से तो लाभ हो जाएगा इस महीने, परंतु फिर भी थोड़ा सा आपको संभल के ही इस गोचर काल में चलना पड़ेगा। जो आप कारोबार में लाभ है, अपोजिट जेंडर के ऊपर इस समय आप धन को खर्च करेंगे। घूमने फिरने का योग भी वृश्चिक राशि वालों का बना हुआ है। पिता के स्वास्थ्य 17 सितंबर तक नरम रह सकता है, क्योंकि सूर्यदेव पे शनि की दृष्टि बनी हुई है। तो 17 सितंबर तक अपने पिता और माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अगर जिनके शनि की दशा चल रही है तो फिर आप अपने बुध का उपाय करके चलिए, भगवान गणेश की आराधना करते हुए। मंगल आपके चल ही रहे हैं अष्टम भाव के अंदर, इसलिए आपको अपने खुद के स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। अब कौन कौन सी तारीखें हैं जिस दिन आपको लाभ होएगा और कौन कौन सी तारीखें हैं जिस दिन आपको नुकसान हो सकता है। देखिए, 23 और 24 तारीख है, इस समय आपको लाभ की प्राप्ति हो सकती है कारोबार व्यापार के अंदर। बाकी 19 और 20 तारीख है, इस समय भाग्य में अवरोध आपके आ सकता है। 5 और 6 तारीख को आपको अपनी मेहनत से सभी कार्यों में सफलता मिलेगी और आपको सपोर्ट भी मिलेगा। अब नकारात्मक जो तारीखें बनी हुई है वो है नकारात्मक तारीख 12 और 13 तारीख और 25 और 26, 25, 26, 12, 13, ये जो तारीखें हैं इस समय कोई अप्रिय समाचार की प्राप्ति हो सकती है। हालांकि अचानक धन प्राप्ति की स्थितियां 25 और 26 को बनेगी, परंतु फिर भी आपको थोड़ा सा संभल के चलना पड़ेगा। इस दिन आपको स्थान परिवर्तन करने से बचना चाहिए, आपको स्थान परिवर्तन करने से बचना चाहिए। वो तारीखें हैं, स्थान परिवर्तन 29 और 30 तारीख को बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, चाहे कुछ भी हो, क्योंकि इस समय स्थान परिवर्तन करने से या नौकरी में बदलाव करने से, एक जगह से दूसरी जगह जाने से आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। 27-28 तारीख को हॉट आर्ग्यूमेंट करने से बचें, क्योंकि इस समय आपको झटके से लाभ हो जाएगा, परंतु फिर भी किसी से कोई भी आप मानसिक तनाव मोल न लें किसी से विवाद करके।
अचानक लाभ कब होएगा आपको? अचानक लाभ की स्थितियां बन रही है 27, 28, 29, 30, ये जो तारीखें हैं इस समय आपको अचानक लाभ प्राप्त हो सकता है। किस समय आपको अपने मेहनत का फल मिलेगा? 14, 15, 16, इन तारीखों को आपको अपने मेहनत का पूरा फल मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। जितने भी पेंडिंग कार्य हैं उनको करने के लिए सबसे अच्छी तारीखें हैं 14, 15 और 16। तो इन तारीखों को आप अपना यूज कीजिए पेंडिंग कार्यों को करने के लिए, आपके लिए फायदेमंद रहने वाला है। तो ये था वृश्चिक राशि वालों का राशिफल। अब चर्चा करते हैं उपाय की। आपको हनुमान आराधना करनी है, साथ ही साथ विष्णु सहस्त्र नाम या ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप कीजिए, आपको सभी कार्यों में सफलता भी मिलेगी, मान सम्मान की भी वृद्धि होगी।